pachan tantra. pachan tantra के पाचन pachan tantra के दो भाग मुख तथा मुख गुहा का वर्णन मैंने अपने पहले वाले वीडियो में कर दिया था। अगर आपने वो नहीं दिखा हो तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा ताकि वो देख लें। आगे हम बात करते हैं pachan tantra में ग्रसिका की। ग्रसिका क्या होती है? ग्रसिका एक 25 सेंटीमीटर लंबी नलिका होती है जिसमें तीन ऊतक पाए जाते हैं। जो पहला ऊतक होता है वो होता है सीरोसा, जो दूसरा ऊतक होता है वो होता है सबम्यूकोसा, और जो तीसरा ऊतक होता है वो म्यूकोसा। एक चीज ध्यान रखिएगा दोस्तों, जहां कहीं भी श्लेष्मा शब्द आता है यानी म्यूकस शब्द आता है तो उसकी भित्ति हमेशा पूरे मानव शरीर में विसरल पेरिटोनियम से आश्रित होती है। जहां कहीं भी श्लेष्मा शब्द आएगा उसकी जो भित्ति होगी वो विसरल पेरिटोनियम से आश्रित होगी। अब देखिए ग्रसिका का पहला भाग सिरोसा है तो सिरोसा विसरल पेरिटोनियम से आश्रित होती है। जो इसका दूसरा भाग होता है वो होता है सब म्यूकोसा, ये संयोजी ऊतक से बना होता है तथा इसमें कोलेजन तंतु पाए जाते हैं। जो ग्रसिका का तीसरा भाग है वो है म्यूकोसा। म्यूकोसा यानी श्लेष्मा, ये लेमिना प्रोपिया व इसमें श्लेष्मिका पेशी पाई जाती है। जो ग्रसिका की भित्ति है वो उपकला स्थित उपकला स्थित शल्की उपकला की बनी होती है। ग्रसिका क्या काम करती है? ग्रसिका भोजन को क्रमानुकुंचन द्वारा ग्रसनी से आमाशय में भेजती है। आमाशय यानी स्टोमक। जो भोजन होगा, जो भोजन आ रहा है मुख गुहा से, उसको क्रमानुकुंचन द्वारा ग्रसनी से आमाशय में भेजती है। लेकिन अब यहाँ से श्वसन तथा भोजन का एक ही मार्ग होता है, तो कहीं भोजन श्वास नली में नहीं चला जाए, इसके लिए एक एपिग्लोटिस पाया जाता है जिसको घाटी द्वार कहते हैं। घाटी द्वार भोजन को श्वास नली में जाने से रोकता है। इसका विस्तृत विवरण वर्णन हम श्वसन वाले भाग में करेंगे। अब भोजन क्या हो गया, ग्रसनी से आमाशय में आ गया, आमाशय यानी स्टोमक में आ गया। तो हम स्टोमक की संरचना देखते हैं। जो आमाशय होता है वो उदर गुहा के बाईं तरफ और डायाफ्राम के नीचे स्थित होता है। ग्रसिका डायाफ्राम को छेद कर उदर गुहा में प्रवेश कर जाती है। अब जो आमाशय है, आमाशय के तीन भाग होते हैं। जो आमाशय का पहला भाग है वो होता है फंडस, जो दूसरा भाग है वो होता है कार्पस, और जो तीसरा भाग है वो होता है एंट्रम। तो आमाशय के तीन भाग होते हैं। ग्रसिका व आमाशय की संधि पर ग्रसिका के नीचे जठरागम अवरोधनी होता है। ध्यान रखिएगा, जठरागम अवरोधनी ग्रसिका व आमाशय की संधि पर होती है। ये क्या काम करती है? जठरागम अवरोधनी है वो जो भोजन अपने स्टोमक में आ गया, कहाँ से आया है? ग्रसिका से आया है, तो कहीं वो वापस ग्रसिका में नहीं चला जाए, तो जैसे ही भोजन आमाशय में आता है, जठरागम अवरोधनी भोजन को वापस ग्रसिका में जाने से रोकने का काम करती है। और इसके लिए कौन सी अवरोधनी होती है? जठरागम अवरोधनी होती है। ध्यान रखिएगा कि भोजन को आमाशय से पुनः ग्रसिका में जाने से रोकने के लिए जठरागम अवरोधनी पाई जाती है। अब जो स्टोमक का जो पहला पार्ट है फंडस, वो चार प्रकार की कोशिका पाई जाती है। जो पहली कोशिका है वो होती है श्लेष्मा कोशिका, जो दूसरी कोशिका है वो जाइमोजन होती है जिसका दूसरा नाम चीफ सेल है, और जो तीसरी कोशिका होती है वो होती है ऑक्सिंटिक कोशिका, और जो चौथी कोशिका है वो है अर्जेंटाफिन कोशिका। ये चार कोशिकाएं फंडस में पाई जाती हैं। आइए इनका काम देखते हैं। जो पहली कोशिका है श्लेष्मा कोशिका, वो आमाशय के स्वपाचन को बनाता बचाती है, क्योंकि आमाशय में HCl पाया जाता है। HCl क्या है? एक एसिड है। एसिड क्या करता है? भोजन को पचाता है। तो कहीं वो HCl आमाशय की भित्ति को नहीं पचा ले, इसको बचाने के लिए श्लेष्मा कोशिका पाई जाती है। जो दूसरी कोशिका होती है वो होती है जाइमोजन कोशिका। ये क्या करती है? ये पेप्सिनोजन, प्रोरेनिन व प्रो एंजाइम बनाती है। और ध्यान रखिएगा ये सारे ही एंजाइम जो हैं वो निष्क्रिय अवस्था में स्रावित करती है, ये सक्रिय नहीं होते हैं, निष्क्रिय होते हैं। इनको सक्रिय विभिन्न एंजाइम द्वारा किया जाता है। जब हम भोजन की कार्यकी पढ़ेंगे तब इसका विस्तृत विवरण बताऊंगा। तो ध्यान रखिएगा जाइमोजन कौन सा एंजाइम स्रावित करती है? पेप्सिनोजन स्रावित करती है। जो तीसरी कोशिका होती है वो होती है ऑक्सिंटिक सेल, और ऑक्सिंटल सेल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का स्रावण करती है जो भोजन को पचाता है, और इसी से बचने के लिए आमाशय में श्लेष्मा कोशिका पाई जाती है। और जो चौथी कोशिका है वो है अर्जेंटाफिन, इसका कार्य अभी निश्चित नहीं है। तो यह था आमाशय। अब आमाशय में आमाशय जठर निर्गम छिद्र द्वारा छोटी आंत में खुलता है। अब भोजन आमाशय में रहने के बाद वो छोटी आंत में चला जाता है। इसका नाम तो छोटी आंत है, लेकिन ये होती बड़ी है। छोटी आंत लगभग तीन मीटर लंबी होती है तथा इसके तीन भाग होते हैं, ड्यूडेनम, जेजुनम और इलियम। बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, छोटी आंत को थोड़ी गंभीरता से देखना, क्योंकि कई बार सवाल छोटी आंत से ही निकल कर आते हैं। तो देखते हैं छोटी आंत। तो छोटी आंत का जो पहला भाग है वो होता है ड्यूडेनम। क्या होता है ड्यूडेनम? इसको हम हिंदी में ग्रहणी कहते हैं। जो इंटेस्टाइन बॉलिंग सिंड्रोम नामक रोग है, यानी आईबीएस रोग है, जिसमें बार बार दस्त का लगना वो ड्यूडेनम में संक्रमण के कारण ही होता है। तो देखते हैं ड्यूडेनम क्या होती है। ये यू आकार की वो 25 सेंटीमीटर लंबी नलिका होती है। अग्नाशय वाहिनी तथा पित्त वाहिनी, यानी अग्नाशय अग्नाशय से अग्नाशय वाहिनी तथा पित्त वाहिनी इसी भाग में खुलती है। पित्त कहाँ से आता है? पित्त यकृत से आता है, जो भोजन को पचाने का काम करता है, वसा का पायसीकरण करता है। पित्त जब अपन सहायक को सहायक ग्रंथियां पढ़ेंगे तो मैं अग्नाशय वाहिनी और पित्त वाहिनी भी पढ़ेंगे। अभी अपने को इतनी ध्यान रखना है कि ड्यूडेनम में अग्नाशय वाहिनी तथा पित्त वाहिनी खुलती है तथा इसके रंध्र पर ओडी की अवरोधनी पाई जाती है। वो दूसरा भाग होता है वो होता है जेजुनम। ये एक सेंटीमीटर लंबाई का भाग होता है, वो कुंडलित भाग होता है। और जो छोटी आंत का तीसरा भाग है, बहुत ही इंपॉर्टेंट भाग है, इलियम। लगभग सवाल इसी से बनते हैं, तो देखते हैं इलियम। इलियम क्या होता है? ये लगभग 1.75 मीटर लंबा होता है, वह अधिक कुंडलित होता है। छोटी आंत में चार स्तर पाए जाते हैं, लेकिन ये आपस में जुड़ जाते हैं तथा तो विभिन्न संरचना बनाते हैं। आइए देखते हैं कौन कौन से होते हैं। जो म्यूकोसा वो सब म्यूकोसा होते हैं, वो दोनों मिलकर फोल्ड्स ऑफ कैकरिंग बनाते हैं। याद रखिएगा, पूछ ले फोल्ड्स ऑफ कैकरिंग कहाँ पाए जाते हैं, तो छोटी आंत के इलियम में पाए जाते हैं। दूसरी भाग होता है म्यूकोसा पर जो स्ले म्यूकोस मतलब श्लेष्मा, और जहाँ कहीं भी श्लेष्मा आएगा मैंने आपको बताया था वहां पर विजरल पेरोटोनियम पाई जाएगी। तो जो म्यूकोसा है, म्यूकोसा पर उंगली के समान कुछ उभार पाए जाते हैं जिसे रसांकुर या विलाई कहते हैं। ध्यान रखिएगा, म्यूकोसा पर अंगुली के समान उभार पाए जाते हैं जिसे रसांकुर कहते हैं और या विलाई कहते हैं। जो रसांकुर है इसके ऊपर एक हजार माइक्रोविलाई पाए जाते हैं जो ब्रूस बॉर्डर बनाते हैं। कई बार सीधा सीधा सवाल पूछते हैं ब्रूस बॉर्डर कहाँ पाया जाता है, तो अपने को ध्यान रखना है छोटी आंत के इलियम में पाया जाता है। अब देखते हैं फोल्ड्स ऑफ कैकरिंग, विलाई और ब्रूस बॉर्डर का क्या काम है। तो फोल्ड्स ऑफ कैकरिंग, विलाई और माइक्रोविलाई क्या करते हैं, छोटी आंत की अवशोषण क्षमता को बढ़ा देते हैं, जिससे आंत की पाचन शक्ति बढ़ जाती है। आगे देखते हैं, इलियम में एक महत्वपूर्ण लसिका ग्रंथि पाई जाती है। लसिका ग्रंथि क्या करती है, एंटीबॉडी निर्माण करती है। तो इलियम में जो लसिका ग्रंथि होती है उसे पियर पैचर्स कहते हैं। अगली बार सवाल आया था कि पियर पैचर्स कहाँ पाए जाते हैं, पियर पैचर्स छोटी आंत के इलियम में पाए जाते हैं। पियर्स पैचर का क्या काम है, पियर्स पैचर लसिका ग्रंथियां बनाते हैं या एंटीबॉडी का निर्माण करते हैं।
आगे देखते हैं, जो विलय जो विलय पाए जाते हैं छोटी आंत में वो फोल्ड हो जाते हैं यानी वलित हो जाते हैं और आंत्र ग्रंथियां बनाते हैं। जो रसांकुर है वो फोल्ड होकर आंत्र ग्रंथियां बनाते हैं जिसे लीवर कून की गुहा कहते हैं। ये लीवर कून की गुहाएं पूरी आंत्र में फैली रहती हैं। जो लीवर कून की गुहा है उसमें तीन प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती है। आइए देखते हैं लीवर कून में कौन कौन सी कोशिका होती है तथा उनका क्या काम है। बहुत ही आसान भाषा में मैंने ये आपको pachan tantra समझाया है, बिल्कुल सरल भाषा में। आप इसे नोट्स भी बना सकते हैं, आराम से याद हो जाएगा। तो देखो लीवर कून की जो पहली कोशिका होती है वो होती है ग्लोबलेट सेल। ग्लोबलेट सेल क्या करती है? श्लेष्मा का स्रावण करती है। जी लीवर कून की गुहा कहाँ होगी? रसांकुर वलित होकर लीवर कून की गुहा बनाएंगे। लीवर कून की गुहा पूरी आंत में फैली रहती है तथा ये तीन प्रकार की कोशिका होती है। इसमें पहली होती है ग्लोबलेट सेल, ये क्या करती है? ये श्लेष्मा का स्रावण करती है। जो दूसरी कोशिका होती है वो होती है एंटेरोसाइटिक सेल, ये क्या करती है? ये जल व जल अपघटय तथा पाचक एंजाइमों का स्रावण करती है। और जो तीसरी कोशिका होती है वो होती है पेनेट सेल, ये क्या करती है? ये लाइसोजाइम का स्रावण करती है जो भक्षण द्वारा जीवाणुओं को नष्ट करते हैं। अब बात करते हैं छोटी आंत का जो छोटा सा पार्ट रह गया है वो है ग्रहणी भाग में ब्रूनर की ग्रंथियां पाई जाती है जो केवल म्यूकस का स्रावण करती है। तो ये थी छोटी आंत। मोटे मोटे तौर पर याद क्या रखना है, छोटी आंत के तीन भाग होते हैं, डुओडेनम, जेजुनम और इलियम। इलियम में क्या क्या पाया जाता है? ब्रूस बॉर्डर होता है, पियर्स पैचर्स पाए जाते हैं, लीवर कून की गुहा होती है। और लीवर कून की गुहा कितनी कोशि-, कितने प्रकार की कोशिका बनाती है? तीन प्रकार की, ग्लोबलेट सेल, एंटेरोसाइटिक सेल और पेनेट सेल। इनका काम आप देख लीजिए, स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए इसका। आगे बात करते हैं अपन, इससे बाद भोजन कहाँ आएगा? बड़ी आंत में आएगा। यह छोटी होती है आकार में, लेकिन इसका व्यास बड़ा होने के कारण इसको बड़ी आंत कहा गया है। बाकी ये लंबाई में छोटी होती है, ये लगभग डेढ़ मीटर तक लंबी होती है। तथा जो बड़ी आंत है ये भी तीन भागों में बटी होती है। इसका जो पहला भाग है वो होता है सिकम, जो दूसरा भाग है वो कोलोन, और जो तीसरा भाग है वो होता है रेक्टम। जो सिकम वाला भाग होता है वो एक अवशेषी अंग की तरह रहता है, क्योंकि इसमें वर्मीफॉर्म वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स पाया जाता है तथा कई बार इसको शल्य क्रिया द्वारा इस अपेंडिक्स को बाहर निकाल दिया जाता है, लेकिन इस पर हमारे शरीर पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है।
क्योंकि जो अपेंडिक्स होता है वो एक अवशेषी अंग है, इसको होने और नहीं होने से कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। जो दूसरा भाग होता है बड़ी आंत का, वो होता है कोलोन। ध्यान रखिएगा दोस्तों, इसमें एक वॉल पाया जाता है इलियम व कोलोन के बीच। देखो छोटी आंत का जो लास्ट भाग था वो कौन सा था? इलियम था। इलियम से भोजन कहाँ आ गया? कोलोन में आ गया। लेकिन कोलोन से, इलियम से कोलोन में तो भोजन आ जाए, लेकिन कोलोन से वापस इलियम में नहीं चला जाए, इसके लिए कोलोन में इलियोसिकम वॉल पाया जाता है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट है, इलियोसिकम वॉल पाया जाता है, जिससे भोजन कोलोन से इलियम में नहीं जा पाए, यह भोजन को कोलोन से इलियम में जाने से रोकता है। अब जो लास्ट भाग है बड़ी आंत का, वो होता है रेक्टम। यह अंतिम भाग है तथा गुदा में खुलता है। पाचक भोजन को गुदा मार्ग द्वारा निकाल दिया जाता है, लेकिन इसमें कई सहजीवी जीवाणु पाए जाते हैं जो भक्षण द्वारा जीवाणुओं को नष्ट करते हैं। तो यह था pachan tantra। आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। इसका जो पहला वाला पार्ट है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। धन्यवाद।